इस वीडियो को शुरू करने से पहले कुछ छोटे छोटे अपडेट्स देना चाहता हूँ। उत्तर प्रदेश सरकार ने खनन माफिया हाजी इकबाल की 21 करोड़ की संपत्ति कुर्क, प्रशासन ने लिया कब्जा। योगी आदित्यनाथ के ट्विटर हैंडल से ये न्यूज़ आई है कि श्री अयोध्या जी में माँ सरयू के तट पर रिवर फ्रंट विकसित होने जा रहा है। मतलब रिवर फ्रंट जैसा एक बहुत हमेशा से कंट्रोवर्शियल रिवर फ्रंट यूपी का रहा है, लखनऊ का रहा है, गोमती रिवर फ्रंट, वैसा ही कुछ या उससे भी बड़ा या कोई धार्मिक स्तर पे या कैसा क्या उसका स्ट्रक्चर होगा अभी तक तो कुछ नहीं पता चला, लेकिन बनने जा रहा है ऐसा योगी आदित्यनाथ के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से पता चला है। अभी लाउड स्पीकर वाले मामले में जैसे कई जगहों पे हो रहा है, यूपी ने तो तमाम जो भी कार्रवाइयाँ की आपको पता है, मंदिर मस्जिद गुरुद्वारा हर रिलीजियस प्लेसेस से कहीं से कम करवाए हैं, कहीं से स्पीकर ही हटवा दिया है, कहीं डेसिबल मैनेज किया है, कोई भी। महाराष्ट्र में वहीं पे क्या हो रहा है, मुंबई में सिर्फ 24 मंदिरों जबकि 950 मस्जिदों को मिली लाउड स्पीकर की अनुमति। मुंबई पुलिस ने जारी किए आंकड़े। एक वीडियो और आ रही थी जिसमें ये दिखाया जा रहा था कि काशी विश्वनाथ मंदिर के गेट के सामने जहाँ पे सारी नाकाबंदी हुई है, पुलिस प्रशासन ने तमाम क्राउड है, आ, वहाँ पे एक महिला गेट के सामने ही जहाँ पे बैरिकेडिंग है वहाँ पे वो नमाज़ पढ़ रही है। उसका अटायर देख के लग रहा था कि कोई हिंदू है, लेकिन फिर जब उसने नमाज़ वाली बात मैंने देखी तो मुझे लगा हो सकता है चलो नमाज़ पढ़ रही। अब इसमें लोगों का कहना है कि भाई नमाज़ क्यों पढ़ रही है, लोगों बहुत लोगों को प्रॉब्लम है क्यों पढ़ रही है। आ, मैं तो कह रहा हूँ ठीक ही है, मतलब प्रॉब्लम तो मुसलमानों को होनी चाहिए कि मंदिर के सामने वो सर झुका रही है, मंदिर के सामने वो सर झुका रही है, तो लिटरल सेंस में देखा जाए तो महादेव के सामने सर झुका रही है। और जिस हिसाब से उसने अटायर पहना हुआ है, उसने कुछ ग्रीन या कुछ जालीदार या कुछ सफ़ेद कुछ ऐसा तो नहीं पहना हुआ है, ऐसे कपड़े तो हिंदू पहनते हैं। तो मुझे देख के ये लग रहा है कि इस सेकुलर कंट्री में इतना बर्दाश्त कर लेना चाहिए, वो महादेव के सामने सर झुका रही है, आप यही मान लो। मुसलमानों को प्रॉब्लम होनी चाहिए कि तुमने जगह गलत चुनी है, फंस गई हो अपनी चीज़ में, है ना, तो इतना टेंशन नहीं लेने वाला है। अब आते हैं मुद्दे पे जिस बारे में ये वीडियो है। अभी तजिंदर बग्गा के केस में बहुत हौच-पौच मची हुई है, तीन तीन स्टेट्स लग गए हैं, एक यूनियन टेरिटरी मतलब, और तीनों की पुलिसेस भी इन्वॉल्व हो चुकी हैं, कोर्ट्स इन्वॉल्व हो चुकी है, पॉलिटिकल पार्टीज इन्वॉल्व हो चुकी हैं, और जनता भी और पॉलिटिकल पार्टीज के समर्थक भी इन्वॉल्व हो चुके हैं। बहुत एक ऐसा लग रहा है कोई एक नेशनल इशू बन चुका है। अब क्या बात हो रही है, ये क्यों चला आ रहा है, और देश, इस देश में कल्चर डेवलप हो रहा है, उस कल्चर पे कोई ध्यान नहीं दे रहा, लेकिन सॉफ्टली वो डेवलप हो चुका है और वो अब प्रैक्टिकल रियलिटी में आ चुका है, वो प्रैक्टिस में आ चुका है। वो क्या है उस पर बात करेंगे, इस वीडियो को पूरा दिखेगा। और बग्गा वाले मामले में जो कई चीज़ें आप अलग अलग जगह से सुन रहे होंगे, एक प्लेटफॉर्म पे एक वीडियो में आपको कई चीज़ें जानने को मिलेंगी, इसको पूरा देखिएगा। बग्गा ने केजरीवाल के अगेंस्ट एक ट्वीट किया जो केजरीवाल को पसंद नहीं आया।
केजरीवाल अब दिल्ली पुलिस को तो भेज नहीं सकते, सेंटर के हाथ में है, तो केजरीवाल ने जहाँ पे उन्होंने हाल ही में शासन प्राप्त किया है और अपनी एक कठपुतली बैठाई है, तो वहाँ से उन्होंने पंजाब पुलिस को भेज दिया। पंजाब पुलिस आती है पचास लोगों की तादाद में और बग्गा को घर से उठा के ले जाती है। रास्ते में पड़ता है हरियाणा, haryana police उनको रोक देती है और उनको खुद ले आती है और दिल्ली वापस उनके घर छोड़ जाती है। भाजपा का कहना है कि बिना बताए, बिना इन्फॉर्म किए, बिना लोकल पुलिस को बताए, आसपास के स्टेशन को इन्फॉर्म किए, डायरेक्ट आप ऐसे नहीं कर सकते, ये गलत है। भाजपा की बात किस हद तक सही है इसको भी देख लेते हैं। पहले तेलंगाना के मामले में एक बार दिल्ली हाई कोर्ट ने ये ऑब्जर्वेशन दी हुई है कि ये चीज़ गलत है, हम टॉलरेट नहीं कर सकते कि कभी भी कोई भी किसी भी स्टेट से आए और किसी भी स्टेट के बंदे को उठा के ले जाए बिना लोकल पुलिस को बताए, ये बात गलत है। आपको मैं स्क्रीनशॉट दिखाना चाहता हूँ। तो भाई कानूनी पॉइंट ऑफ व्यू से तो ये एक्ट गलत हो गया। अब पचास, ये क्वांटिटी आप समझ रहे हैं, एक जीप भी आती काम उतना ही होता। वहाँ कोई बहुत बड़ी तादाद में भाजपा समर्थक नहीं खड़े थे कि उसको उठाने में, आपको ले जाने में आपका सर फूट जाता, आप ब्लॉक कर दिया जाता, ऐसा कुछ नहीं होता। लेकिन आप पचास की तादाद में आए, ये गलत है, मतलब सुनने में ही गलत लग रहा है, ठीक है। और ये कहीं ना कहीं आपकी इनसिक्योरिटी दर्शाता है कि आप किस तरीके से उठाने आए थे। लग रहा था कि आप मारने पीटने भी आए थे, ह्यूमिलिएट भी करने आए थे। क्या पंजाब पुलिस का haryana police द्वारा रोक दिया जाना सुनने में तो काफ़ी सिनेमैटिक लगता है, लेकिन क्या ऐसा कभी पहले भी हुआ है? आप इमेजिन करिए जब बंगाल में सीबीआई गई थी तो उसको रोक दिया गया था बंगाल पुलिस द्वारा, और कितना भसड़ मची थी, कितना ड्रामा हो गया था। तो उस वक्त बहुत बड़े बड़े लोगों ने मुंह बंद करके रखा था उस चीज़ को, कोई नहीं कह रहा था कि नहीं नहीं सेंटर की भेजी हुई फोर्स टीम को कोई रोक नहीं सकता, रोकना नहीं चाहिए, गलत है वगैरह वगैरह। सारे लिबरल सेकुलर मीडिया वाले जो जितने भी अपने आप को नेचुरल और बिल्कुल न्यूट्रल बताते हैं, किसी ने कुछ नहीं बोला। अब यहाँ हो रहा है तो सबकी आग लगी हुई है कि कैसे haryana police ने रोक दिया, ठीक है, सबको बहुत अजूबा सा लग रहा है, अचंभा सा लग रहा है, लेकिन ये हो गया। तो मैं जिस कल्चर की बात कर रहा था ना, अब उसको आप धीरे धीरे समझ रहे होंगे कि क्या हो रहा है। आपको फिर ट्विटर पे एक चीज़ और स्प्रेड की जा रही है, वायरल हो रही है। और देखो, तुमने भी मोदी के लिए एक ऐसा ही ट्वीट किया था, एक प्राइम मिनिस्टर के लिए अशोभनीय है, उसके लिए ऐसी बातें कहना ठीक नहीं है, वो देश का लीडर है, सबने चुन के भेजा है, एक बहुत बड़ी मेजॉरिटी ने चुन के भेजा है। तो उस वक्त मुझे नहीं लगता कि केजरीवाल को किसी ने अरेस्ट करने के लिए कोई भी टीम भेजी। तो केजरीवाल पे जब बात आती है तो उसने अपने अगेंस्ट इतना भी सुनने की क्षमता नहीं है, तो भाई केजरीवाल की गलती है कि उस हद तक ही उंगली करो जिस हद तक खुद पे बर्दाश्त हो सके। अब इस सिलसिले में पंजाब के डीएसपी को भी डिटेन करके रख लिया गया दिल्ली में, और कोर्ट ने भाई संज्ञान लिया कि भैया ये सब क्या कर रहे हो, नोटिस वोटिस इशू कर दिया कि मत अरेस्ट करो या जो भी ये चीज़ें पूछी हैं।
मतलब एक तरीके से तीन तीन जगहों की पुलिस, पॉलिटिकल पार्टी, सीएम, ये सब चीज़ें इन्वॉल्व हो रही हैं सिर्फ एक केजरीवाल की बेवकूफ़ियत से भरी हरकत की वजह से। और इस इस केजरीवाल ने अपनी इस हरकत से किसको एक नेता की तरह पोर्ट्रे कर दिया? बग्गा को, जिसमें कुछ खास गलत बात नहीं है, लेकिन आप चाहते थे उसको ह्यूमिलिएट करना, पनिश करना, अरेस्ट करना वगैरह वगैरह वगैरह, लेकिन आप भूल गए कि ऐसे नेताओं की ऐसी ही गलतियों की वजह से अगले नेता उभर के आते हैं। अब उसके पास जन समर्थन भी है, आपका पुराना ट्वीट भी वायरल हो रहा है, जलील आप हो रहे हैं। दिल्ली के जनता के मन में आएगा कि क्या चीथालेदरी हो रही है, पंजाब की जनता भी सोचेगी कि किस बेवकूफ़ को कर लिया, पावर का मिसयूज़ कर रहा है, मतलब तमाम चीज़ें। तो वीडियो में इतना ही, मैं चाहता हूँ उसको शेयर करिएगा, अच्छा लगे तो कमेंट करके बताइएगा, नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत जाइएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।